उत्तर प्रदेश और पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए किसान संगठनों ने भी कमर कस ली है। भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने कहा है कि किसान नेताओं के चुनाव लड़ने का विकल्प खुला हुआ है। उन्होंने कहा है कि यह पंचायत संयुक्त किसान मोर्चा की होगी, भारतीय किसान यूनियन की नहीं, और यह पंचायत की तारीख पाँच सितंबर को रखी गई है। किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा है कि हम तो बड़ी पंचायत करेंगे, आगे की बात संयुक्त किसान मोर्चा करेगा। एक चैप्टर खत्म हो जाएगा और आगे की चैप्टर की बात मुजफ्फरनगर की ज़मीन से तय होगा। महापंचायत के सियासी मतलब के सवाल पर राकेश टिकैत ने कहा कि पता नहीं क्या मतलब रहेगा, हम सभी रणनीति अभी कैसे बता दें। राकेश टिकैत ने कहा कि मुजफ्फरनगर में पूरे किसान इकट्ठा होंगे और देश भर के किसानों के लिए आगे की इम्पैक्टिव रूपरेखा होगी। किसान नेताओं के चुनाव लड़ने के सवाल पर टिकैत ने कहा कि चुनाव लड़ना क्या कोई गलत है, हम क्या वोट नहीं देते हैं? अगर जो वोट देते हैं वो चुनाव लड़ना चाहते हैं तो उसमें क्या गलत है, वह चुनाव लड़ सकते हैं। राकेश टिकैत ने साफ किया है कि मैं चुनाव नहीं लड़ूँगा। भारतीय किसान यूनियन को लेकर आगे की क्या रणनीति रहेगी उसका अभी पता नहीं है। उन्होंने कहा है कि मैंने फिर से ट्रैक्टर की बात की है और इस बार नया ट्रैक्टर होगा, नए बम्पर के साथ ज्यादा मजबूत होगा और पता नहीं हम कहाँ जाएंगे।